तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Windows 10 की हाई परफॉर्मेंस सेटिंग। इसको करने के बाद आपके पीसी की जो स्पीड है वो काफ़ी फास्ट होने वाली है। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट के बटन पर अप्लाई करेंगे। तो जैसे ही स्टार्ट के बटन पर अप्लाई करेंगे और सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से अपीयर होगा हमारे पास। सेटिंग पर अप्लाई करेंगे तो लेफ्ट साइड पर हम फाइंड आउट कर सकते हैं स्टोरेज। तो स्टोरेज पर अप्लाई करने के बाद इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से अपीयर होगा। शो मोर कैटेगरी पर हम अप्लाई करेंगे। तो जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे और स्टोरेज सेंस को हमने इनेबल करना है, यानी कि इसकी जो सेटिंग है या कॉन्फ़िगरेशन है इसको हम इनेबल करेंगे। इनेबल करने के बाद कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर हमने क्लिक करना है। तो यहाँ पर अब हमने कुछ सिंपल सी सेटिंग करनी है। बहुत ही आसान सा मेथड है। आपने यहाँ पर सिलेक्ट करना है एवरी वीक। तो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट सेटिंग को आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। Every day, every week, every month में आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो मैं इसको एवरी डे पर सिलेक्ट करूँगा ताकि मेरी तमाम जितनी भी जंक्स फाइल हैं वो एवरी वीक डिलीट होती रहें। और यहाँ पर टेम्परेरी फाइल्स को भी हमने चेक करना है ताकि ये भी साथ साथ डिलीट होती रहें। तो यहाँ पर इसका जो टाइम या डेज़ हैं इनको हम सिलेक्ट कर सकते हैं। टाइम या डेट को आप यहाँ पर इस तरह सेलेक्ट कर सकते हैं। वन या अगर आप वन डे सेलेक्ट करते हैं तो ये आफ्टर वन डे ये ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएंगी जितनी भी जंक्स फाइल हैं, टेम्परेरी फाइल्स हैं। और लास्ट में अगर हम डिस्कस करें तो यहाँ पर हमारे पास डाउनलोड फोल्डर है, तो इसको हमने नेवर करना है ताकि हमारा डाउनलोड फोल्डर जो है वो रिमूव ना हो जाए उसकी तमाम फाइल्स। इसके बाद फ्री अप स्पेस, यहाँ पर हम क्या करेंगे, क्लीन नो भी कर सकते हैं मैनुअली। अगर आप सेटिंग नहीं करना चाहते हैं या आप इसको ऑटोमेटिकली रिमूव करना चाहते हैं तो इसके ऊपर आप क्लिक करें तो क्लीन नो के ऊपर क्लिक करने के बाद तमाम फाइल डिलीट हो जाएंगी। बैक आएंगे और यहाँ पर हम फाइंड आउट करेंगे टेम्परेरी फाइल्स। तो यहाँ पर अब हमने क्या करना है, सिंपल सी कुछ सेटिंग करनी है। विंडोज़ अपडेट को हमने अनचेक करना है, डाउनलोड्स को अनचेक करना है और थंबनेल के ऊपर हमने क्लिक करना है। तमाम बाकी सेटिंग वैसे ही रहेंगी। सिंपल एक काम जो हमने करना है वो डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन है, इसको सिलेक्ट करना है और रिमूव फाइल्स करना है। जैसे ही हम रिमूव फाइल करेंगे तो हमारे पास जो सेटिंग है वो रिमूव हो चुकी हैं। हमारी जो स्पेस है वो काफ़ी हद तक यानी कि जंक्स फाइल रिमूव हो चुकी हैं। इसके बाद हम सिंपल फिर आएंगे अपने स्टार्ट के बटन पर, रन कमांड में आएंगे। यहाँ पर अब हमने बहुत ही बेस्ट सेटिंग करनी है, कंट्रोल अपडेट टाइप करना है यहाँ पर और ओके बटन पर अप्लाई करना है। जैसे ही हम ओके करेंगे तो ये सिंपल सा बॉक्स अपीयर होगा। ट्रबल शूट पर अप्लाई करेंगे और यहाँ पर जो सेटिंग है हमारे पास एडिशनल ट्रबल शूटर्स के, इसमें हम इंटर होंगे। यहाँ पर हम लास्ट में अगर फाइंड आउट करें तो विंडोज स्टोर ऐप है, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद रन द ट्रबल शूटर करेंगे। बेसिकली हमारा जो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर है उसको हमने रीसेट करना है, उसकी तमाम कैशे जो हैं उसको हमने रिमूव करना है, जिससे हमारे पीसी की जो स्पीड है काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाएगी और हमारे जितने भी एप्लीकेशन हैं वो सही तरह से वर्क करना शुरू कर देंगे और हमारी इंटरनेट की स्पीड भी इससे काफ़ी बेहतर हो जाएगी। तो ये काम करने के बाद आपने इसके नेक्स्ट के बटन पर अप्लाई करना है, यानी कि अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट यहाँ पर अटैच नहीं किया फिर भी आप इसको कर सकते हैं रीसेट। तो नेक्स्ट के बटन पर फिर हम अप्लाई करेंगे। तो जैसे ही हम नेक्स्ट के बटन पर अप्लाई करेंगे तो जो प्रोसेसिंग है वो कंटिन्यू रहेगी। तो कंटिन्यू रहने के बाद मज़ीद यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारी जितनी भी कैशें हैं वो रिमूव हो चुकी हैं, प्रॉब्लम नॉट फाउंड है तो क्लोज़ करेंगे।
क्लोज़ करने के बाद हमने यहाँ पर जो डिस्कस किया है वो रन द ट्रबल शूट है, इसको क्लोज़ करेंगे। क्लोज़ करने के बाद वापस आएंगे हम यहाँ पर फाइल एक्सप्लोरर पर या माई कंप्यूटर पर डबल क्लिक करके भी आप इसको ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर अब हमने क्या करना है, फाइंड आउट करना है व्यूज़। व्यूज़ को फाइंड आउट करने के बाद ऑप्शन पर अप्लाई करना है। बेसिकली यहाँ पर एक सिंपल सा बॉक्स है जो कि फोल्डर ऑप्शन का है, व्यूज़ में आना है। यहाँ पर शो, अगर आपके पास यहाँ पर हिडन फाइल्स शो हैं तो आपने इसको डू नॉट शो करना है और एक्सटेंशन के ऊपर आपने क्लिक करना है, यानी कि इसके बॉक्स पर क्लिक करना है और तमाम जितनी भी एक्सटेंशन हैं उनको आपने हाइड करना है। हाइड करने के बाद आपने सिंपल सा एक काम करना है, अप्लाई करना है, ओके करना है और जितनी भी सेटिंग है इसको सेट करना है और बॉक्स को हमने क्लोज़ करना है। नेक्स्ट सेटिंग में हमने फिर आना है रन कमांड में और यहाँ पर हमने टाइप करना है मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कमांड है हमारी प्रीफिच, इसको हमने टाइप करना है। जितनी भी गार्बेज फाइल्स हैं इसको हमने डिलीट करना है, वायरसेस फाइल को डिलीट करना है। कंटिन्यू करेंगे तो हमारे पास जितनी भी फाइल्स हैं वो अपीयर हो जाएंगी। अपीयर होने के बाद यहाँ पर हमने कंट्रोल ए प्रेस करना है एक फ़ाइल को सिलेक्ट करने के बाद और यहाँ पर राइट क्लिक करना है, डिलीट करना है। तो जितनी भी फाइल्स हैं ये डिलीट हो जाएंगी। डिलीट होने के बाद यहाँ पर जो सिंपल सा प्रोसेस है, हमने इस बॉक्स को क्लोज़ करना है। यहाँ पर हम चेक करेंगे, स्किप करेंगे और बॉक्स को क्लोज़ कर देंगे। लास्ट में हमने अपनी रिसाइकल बिन में आना है और यहाँ से भी तमाम फाइल्स को डिलीट करना है और अपने पीसी को रीस्टार्ट करना है।